तो ये हेल्थ वेल्थ एंड हार्मनी वाली सीरीज़ में थर्ड जो मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है आपका, वो आता है bedroom प्लेसमेंट का। दोस्तों, किसी भी घर में स्टेबिलिटी कैसे पता कर सकते हैं कि कोई भी घर स्टेबल है या नहीं है, उसके मास्टर bedroom की पोजीशन जान के। अगर मास्टर bedroom सही दिशा में आ रहा है तो समझ लीजिए कि वो घर स्टेबल है। नैऋत्य कोण में मास्टर bedroom आ रहा है और सही तरीके से वहाँ पर उन्होंने पैसे रख रखे हैं, साउथ वेस्ट में अपनी सेफ़ लगा रखी है, इट मीन्स उस घर में स्टेबिलिटी है। अदरवाइज़ आप समझ लीजिए कि इस घर में स्टेबिलिटी नहीं है। अगर मास्टर bedroom गलत दिशा में आ रहा है, साउथ ईस्ट में आ रहा है, तो समझ लीजिए स्टेबिलिटी भी नहीं है, पैसा भी नहीं है और हेल्थ भी खराब है। नॉर्थ वेस्ट में आ रहा है तो स्टेबिलिटी नहीं है, पैसा खूब कमा रहे होंगे, इनकमिंग पैसे की बहुत होगी, बट स्टेबिलिटी नहीं है, ना ही रिलेशनशिप अच्छा चल रहा। इस।